दोस्तु आज मैं आपको गरीब ननन्द का महलो का ससुराल कहानी सुना रही हूँ सोमेश कहता है आरे मनजू चाहे नास्ता बन गया क्या मनजू अजी बस बन ही राहे क्या करूं आज तो आग ही नहीं जल रही ये सारी लकडिया गिली जो हो रही है तब ही वहां मन्जु की ननन आरती आती है तो वो अपनी भावी को देखती है कि उसकी भावी कैसे गिली-गिली लकडियों से आग जला रही है जो की जल ही नहीं रही सारे घर में दुआ और रोरा था तो वो ठड़ में बाहर गई और वहां से सुखे-सुखे पत्ते इकठे करके लाती है और वोली ये लो भावी अब इनसे आग जला लो मन्जु अरे आरती तुम इतनी ठड़ में बाहर क्यों गई देखाने आज कितनी शीद लहर चल रही है तेरी तवित खराब हो जाती तो मन्जु अपनी ननन्द आरती से बहुत प्यार करती थी और सोमेश की तो जान थी उसकी भेन आरती सोमेश एक सरकारी ओफिस में चाय देता था इसी से वो अपने घर का खर्ट चलाता था सोमेश मन्जु जल्दी से चाय थर्मस में भर कर दे दो आज सरकारी ओफिस में बड़े साब आ रहे है दूसरे साब का तबादला हो गया है देर मत करो जल्दी दे दो मन्जु हाँ हाँ ये लो ले जाओ सोमेज इस चिलचिलाती ठंड में चाय लेकर सरकारी ओफिस चला जाता है पर वे सोस्ता हुआ जा रहा था कि पता नहीं ये नए साब कैसे होंगे काश ये पहले वाले साब जैसे नहों वो तो गाली गलोच करने वाले थे उनकी गाली गलोच खाने के अलावा मेरे पास कोई चारा ही नहीं था घर भी जो चलाना था और फिर बहन आरती की शादी भी तो करनी है सोमेज बहुत गरीब आदमी था तभी वे अपने पुराने साब से गालिया खा लिता था क्योंकि उसको अपना घर भी तो चलाना था और फिर बहन की शादी भी करनी थी फिर वेह ओफिस पहुचा तो देखा कि सामने वाली कुरसी पर एक महेंगे से सूट बूट में एक साब बैठे है तभी सोमेज दरवाजे के बहार से ही बोला साब जी मैं आपके लिए चाय लाया हूँ साब कहते हाँ हाँ अंदर आईए सोमेश काफी डरा हुआ था नए साब से तो चाय कप में करते वक्त उसके हाथ कापने लगे और चाय चलक कर साब के कपड़ों पर गिर गई साब मुझे मत निकालना यही से मेरा घर चलता है मैं बहुत गरीब हूँ और मुझे अपनी बहन की शादी भी करनी है मुझे माफ कर दीजिएगा साब मैं आपके हाथ जोड़ता हूँ तभी गोरव अपनी चेर से उठा और बड़े प्यार सिखा अरे आप आईए इस कुर्सी पर बैठिये और ये चाए आप पीजिए आपको ज़्यादा ठंड लग रही है आपके हाथ कहाँ प रहे हैं तो आप ये चाए पिएंगे गोरव ने अपना कोट भी सोमेश को पहना दिया उसने घर पर आकर ये सारी बात मंजू और आरती को बताई अरे नए साब बहुत ही नेक आदमी है काश हमारी आरती के लिए भी ऐसा ही कोई नेक लड़का मिल जाए तब ही आरती रोते हुए भीया हम गरीब की शादी भी गरीब से ही होती है हम गरीब को महलो का सपना भी नहीं देखना चाहिए यह कहकर आरती रो पड़ी आरती के आसु देखकर मंजू भी दुखी हो गई और उसका भाई भी उदास हो जाता है ऐसी समय बीता रहा और सोमेश अपनी बहन के लिए रिष्टे भी डूण रहा था एक दिन साब में कल नहीं आ पाऊंगा क्यों सोमेश भीया साब वो कल मेरी बहन आरती को देखने लड़के वाले आ रहे हैं अगले दिन ललीता अपने बेटे सोरब के साथ आती है आरती को देखने ललीता ने मुँ में पान खाया हुआ था मंजूपने पती से अरे सुनो जी इस लड़के की उमर तो हमारी आरती से दोगू नहीं लग रही है और इसकी मा को तो देखो कैसे पान चबा रखा है ललीता अरे बेटा सोरब बताओ तुम्हें लड़की पसंद आई हाँ हाँ मा मुझे पसंद आई ललीता कहती है अरे मुबारक हो जी हमारे लड़के को तो आपकी लड़की पसंद है अब जरा दान दहेच की बात भी कर लेते हैं देखो जी मेरे बेटे की ये दूसरी शादी है इसलिए मैं जादा कुछ नहीं मांग रही बस एक बाइक, चैन, अंगुठी, टीवी और फिर्ज और अरे मा, बाइक नहीं, बुलेट, बुलेट चाहिए मुझे मंजु ने ये सोच कर, कि एक अधेर और विदू लड़के से हमारी आरती की शादी होगी उसका मन दुखी हो गया, और भै गुसे में भर कर बोली अरे, चलिए आप उठे यहां से, और भागो यहां से तुमने सोचा भी कैसे, कि मैं एक विदूर से अपनी कुवारी ननन्द की शादी करूंगी ललीता भी जला कर बोली, क्यों, तेरी ननन्द में कौन से ही रे मोती जड़े हैं, जो इसे कोई महलो का राजकुमार मिलेगा, तुमारी दहिश देने की उकात नहीं है, ऐसे ही किसी की रहा चलते आदमी से इसकी शादी करा दो, अपनी महरानी ननन्द की, चल सो रप, चल यहां से, उनके जाने के बाद वे तीनों खूब रोए, सोमेश में क्या करूं मेरी तो कुछ समझ नहीं आरा, मन्जु अजी ऐसा मत कहो, हम तो अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं न, और होगा तो वो ही, जो राम जी ने आरती के भाग्ये में लिखा होगा, अगले दिन सोमेश की तबित खराब हो जाती है, तो ओफिस में चाई लेकर आरती जाती है, वह गोरब के केविन के बाहर से ही पूस्ती है, मैं आई कम इन सर, गोरब बिना देखे ही कह देते हैं, यस कम इन, आरती, how much sugar you take in tea, तभी गोरब देखता है कि एक फटे पुराने कपडों में लड़की खड़ी है, और कैसी फर्राटेदार अंग्रेजी बोल रही है, गोरब उससे बहुत परभावित हुआ, गोरब I am totally impressed, पर आप हैं कोन, कहां से आये हैं, आरती मैं सोमेज भहिया की बेहन हूँ, आज उनकी तबित खराब है तो मैं आ गई या चाय देने, फिर दोनोंने काफी देर तक बात की, ऐसे ही आरती कहीं दिनों तक चाय लाती रही और गोरब और आरती खूब देर तक बात भी करते, अब गोरब मन ही मन आरती को पसंद करने लग गया था, और एक दिन उसे अंगूठी देखकर कहा, आरती मैं तुमको बहुत पसंद करता हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी, मैं बहुत दोनों से तुमसे यह कहना चारा था, पर हिम्मत ही नहीं हो रही थी, आरती कहती है, माप करिये गोरब जी, मैं इतनी महंगी अंगूठी नहीं ले सकती, मैं एक बेहत परिवार से हूँ, और वो बिना कुछ कहे ही, वहां से चली गई, अगले दिन ही गोरब अपनी मा को लेकर आरती के घर, उसके भाई-भाबी से उसका हाथ मांगने आया, गोरब की मा महंगी साड़ी पहने, गेहनों से लदी, और शगुन का थल ये आई, मंजु चोक कर बोली, जी गई ये, किस से मिलना है, कहां जाना है आपको, लगता है आप गलती से रास्ता भूल गए हैं, गोरब की मा, बेटी, ना मैं गलत घर में आई हूँ, और ना ही रास्ता भटक गई हूँ, मैं बिलकुल सही जंगे पर आई हूँ, मैं आपकी ननन्द का हाथ अपने बेटे के लिए मांगने आई, तभी गोरब बोलता है, भहिया भावी, मैं आपकी आर्थी को अपने महल की रानी बनाना चाता हूँ, बस आपके आशिरवात की जरूरत है, मंजू और सोमेश की खुशी का तो कोई ठीकाना ही नहीं रा, उन दोनों की आँखों से आसू बहने लगे, मैं हमेशा से यही चाती थी, कि मेरी ननन्द को महलो जैसा ससुराल मिले, पर ये तो नहीं सोचाता कि भगवान मेरी इतनी ज सल्दी सुन लेंगे, और मेरी गरीब ननन्द को महलो की रानी बना देंगे, इसके बाद गोरव की मा अपने गले से हीरो से जड़ा हार उतार कर आरती को पहना देती है, अब मंजू और सोमेश दोनों ही दिन रात महनत करने लगते हैं, और अपनी आरती की शादी करा देते हैं, महाँ फूलों से सजी एक बड़ी कात में आरती की विदाई उसकी जोपड़ी से होती है, आरती रोते हुए कहती है, भहिया बाबी, आपने मुझे इतना प्यार दिया है, इसके लिए मैं हमेशा आपकी आभारी रहूंगी, मंजू, ऐसा मत कहो मेरी प्यारी ननन्द, इसके बदले में तुमने भी तो हमें इतना ही प्यार दिया है, अब तुम खुशी-खुशी अपने घर जाओ, उसके बाद उस गाड़ी में बैठकर वे अपने ससुरा लाती है, जहां पर महल से बहुत दूर तक फूल ही फूल बिछे थे उसके स्वागत में, गोरव, आरत इनी फूलों पर चलकर तुम्हें अपने महल तक पहुचना है, फिर फूलों पर चलकर वो महल के दूर पर पहुची, उसकी आँकों से लगतार आसु बहे जा रहे थे, वहां महल के दूर पर गोरव की मा और बहुत सारे नोकर आरती का स्वागत करने को खड़े थे, गोरव पाउं उस परात में रख दिये, और गोरव की मा ने उसके पाउं दोने को जैसे ही हाथ लगाया, तभी भीगी आँकों से आरती ने कहा, मा जी आप ऐसा मत करिये, आप मेरे पाउं को हाथ मत लगाईए, आपने मेरे को इतना इज़त सम्मान दिया, मुझ गरीब को अपने घर राजमहल की बहु बनाया, मेरे लिए इतना ही काफी है, तब यूसकी मा कहती है, बहु अब तुमे इस राजमहल की बहु हो और बहु तो लक्षमी का रूप होती है, इसलिए मुझे अपनी लक्षमी का दिल से स्वागत करने दो, फिर गोरव की मा दूद से उसके पाउ तो आरती को अपने गरीबी भरे दिन याद आ रहे थे कि कैसे वो जंगल से लकडियां बीन कर लाती थी चाहे बारिशो चाहे धूपो या ठंडो कैसे चक्की चला कर आटा पीशती थी और उपले बनाने के लिए सडकों से गोबर उठा कर लाती थी इन सब बातों को याद करक और आज इतने बड़े राजगराने की बहु बनकर वो बड़ी खुश थी और उसकी आँकों से लगातार आशू बह रहे थे पर ये तो खुशी के आशू थे वो भगवान का धन्यवाद करती है धन्यवाद भगवान जी आपने मुझे इतना अच्छा जीवन साती और इतन करती है हाँ हाँ गोरव जी मैं बेहत खुश हूँ पर एक गरीब को एकदम से इतना सब मिले तो वो उसे एक सपना सा लगता है और एक अच्छा और संपन ससुराल पाना लड़की का ख्वाब होता है पर ये सब का खाव पूरा नहीं होता पर मैं वो खुश नशीब हूँ जिसे इतना अच्छा सब कुछ मिला है उदर उसके भाईयां भाबी भी बहुत खुश थे उसको जो राजमेल जैसा ससुराल जो मिला था और आरती भी बड़ी खुश खुश रहने लगी थी दोस्तों अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो लाइक शियर कोमेंट और सब सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्स फॉर वाचिंग